Anuj को मिला Anupama को पाने का रास्ता। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Telly Drama. चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, Anupama में आ रहे हैं ढेर सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स, जहां हमें देखने को मिल रहा है कि Anupama जिस रेस्टोरेंट में काम करती है वहां लग चुकी है आग और Anupama बेबे के घर आ चुकी है। बेबे ने Anupama को कह दिया है तू यहीं रुकेगी जब तक सब कुछ ठीक नहीं हो जाता। उधर Anuj Anupama को मिलने के लिए जाता है। Anuj को उम्मीद है कि Anupama उस रेस्टोरेंट में उसे मिल जाएगी, लेकिन रेस्टोरेंट में तो आग लग चुकी है और वहां पर कोई भी नहीं है। Anuj की उम्मीद फिर से टूट जाती है। दूसरी ओर हमें देखने को मिल रहा है किंजल तोशु के बीच झगड़ा। किंजल तोशु से कह रही है, इतने साल हो गए तुमने कोई मेरी मदद नहीं की है, परी अपनी पढ़ाई पर वीक है, तुम उस पर भी ध्यान नहीं दे रहे हो। और दोनों लड़ने लगते हैं तो परी कहती है कि तुम कब तक लड़ते रहोगे, अगर तुम ऐसे ही लड़ते रहोगे तो मैं दादी के पास चली जाऊंगी, दादी से मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा। दूसरी ओर शाह परिवार में चल रहा है अलग ड्रामा, जहां पर तोशु से इम्प्रेस होती हुई दिख रही है पाखी और तोशु के करीब आने की कोशिश कर रही है पाखी। तोशु बन चुका है ब्रांड एम्बेसडर, इसकी वजह से पाखी और भी ज्यादा इम्प्रेस हो चुकी है तोशु से। वहीं आने वाले एपिसोड में आपको मिलेगा देखने को कि Anuj को मिलेगा Anupama को मिलने का रास्ता। आपको बता दें एक इवेंट होना है दो दिन बाद, जिसमें कि स्पाइस एंड चटनी को परफॉर्म करना था। यशदीप Anupama को बताता है, Anupama कहती है हम परफॉर्म करेंगे। ऐसे में यशदीप कहता है कुछ गड़बड़ हो गई तो Anupama कहेगी कुछ भी नहीं होगा, इस इवेंट में सब ठीक ही होगा। ये बात पता चल चुकी है Anuj को कि स्पाइस और चटनी वहां पर परफॉर्म करने वाला है। ऐसे में Anuj खुश हो जाता है और Anuj को मिल चुका है रास्ता एक बार फिर से Anupama से मिलने के लिए। ये सब बातें सुन लेती है आद्या। अब देखना होगा क्या Anuj फाइनली Anupama से मिल पाएगा या आद्या फिर से रोक देगी Anuj Anupama का मिलन। क्या लगता है आपको इस बारे में? नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। क्या आप भी Anuj Anupama को देखना चाहते हैं साथ? ये भी लिखिए और सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल Telly Drama को।